Hello friends, this is Varsha, welcome back to my channel. Hostel warden में आपका नेक्स्ट टॉपिक है इंश्योरिंग Cleanliness Hostel Premises, कि जो हॉस्टल है उसको किस तरह से साफ़ सफाई रखना ज़रूरी है एंड हॉस्टल वार्डन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं उसमें, उन सभी के बारे में हम इस क्लास में देखेंगे। क्लास सिक्स है एंड इसके बाद आपके एक या दो ही टॉपिक बचे हैं, बट फिर भी जितना भी हॉस्टल वार्डन एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड के लिए ज़रूरी है वो सभी थोड़ा बहुत कराया जाएगा जब आपके ये जो, अ, सिलेबस में लिखे हुए टॉपिक कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद में। ओके, तो चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अब आपकी नॉलेज ऑफ आईसीटी की क्लासेस भी स्टार्ट हो गई हैं, जो कि TGT, PGT and other post जो हैं आपकी एकलव्य शिक्षक भर्ती की, उन सभी के लिए हेल्पफुल है। तो सभी के साथ में चैनल को शेयर करिए। ओके, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि responsibilities of hostel warden to ensure cleanliness of hostel, कि क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं हॉस्टल वार्डन की। छात्रावास में स्वच्छता सुनिश्चित करना अत्यंत महत्वपूर्ण एवं आवश्यक है। यदि छात्रावास स्वच्छ है तो यह छात्रों के लिए स्वस्थ और आरामदायक वातावरण बनता है। देखिए, जब हॉस्टल का एनवायरनमेंट साफ सुथरा अच्छा होगा तो बच्चे क्या हैं वहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा एक्टिव रहेंगे और अपनी पढ़ाई को अच्छे से कर पाएंगे। ओके, आप घर ही देख लीजिए, अगर साफ़ सुथरा होता है तो रूम्स में रहने की, रहने का मन होता है, बट अगर गंदा रूम होता है तो हम लोग वहाँ पर ज़्यादा देर नहीं रुकते हैं, नहीं टिकते हैं। ठीक है, तो ऐसा ही आपका छात्रावास, क्योंकि छात्रावास भी बच्चों के लिए उनका दूसरा घर जैसा होता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि सभी क्षेत्रों को कवर किया गया है, छात्रावास स्टाफ सदस्यों को जिम्मेदारियां सौंपें। अब एक हॉस्टल वार्डन जो कि एक अच्छी पोस्ट पर है तो वो हर जगह जाकर साफ सफाई नहीं करेगा, उसके लिए क्या होगा, स्टाफ मेंबर्स अपॉइंट किए जाएंगे। ठीक है, हर किसी की अपनी अलग-अलग जिम्मेदारियां उनको दी जाएंगी, वो अपनी जिम्मेदारियों को अच्छा सा कर, अच्छे से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये देखना रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हॉस्टल वार्डन की। ओके, दैनिक, साप्ताहिक, मासिक कार्यों के लिए सफाई कार्यक्रम बनाएं। कुछ ऐसे ड्यूटी चार्ट आपको बनाने होंगे कि पर डे ये वर्क करना है, वीकली ये वर्क करना है, मंथली ये वर्क करना है एंड ईयरली ये वर्क करना है। ठीक है, इस तरह के चार्ट होंगे तो उसमें जो स्टाफ मेंबर्स हैं उनको ये समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी कि हमें क्या वर्क करना है या क्या नहीं करना है। और जब चार्ट होगा उनके पास में तो वो बार-बार हॉस्टल वार्डन को भी परेशान नहीं करेंगे कि सर हमें बताइए कौन सा काम करें या नहीं करें। ओके, छात्रावास वार्डन को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि निवासी स्वच्छ वातावरण में रह रहे हैं या नहीं रह रहे हैं। छात्रावास वार्डन को दिन में कम से कम एक बार पूरे छात्रावास के सभी क्षेत्रों का निरीक्षण करना चाहिए। ठीक है, एक बार अगर छात्रावास वार्डन पूरे क्षेत्र में बच्चों के से वार्तालाप कर ले या थोड़ा घूम ले तो उसको समझ में आ जाएगा कि हॉस्टल जो है वो साफ़ सुथरा है या नहीं है एंड क्या कमियां आ रही हैं और क्या अच्छाइयाँ हैं वो भी उसको पता चल जाएंगी। ओके, तो इंस्पेक्शन करना बहुत ज़रूरी है। कुछ जो इम्पॉर्टेंट जिम्मेदारियां हैं उनको देख लेते हैं हॉस्टल वार्डन की। स्टाफ सदस्यों को अलग-अलग कार्य सौंपें। हॉस्टल वार्डन की जिम्मेदारी है कि वह सभी क्षेत्रों के लिए सफाई कर्मचारी नियुक्त करे ताकि सफाई प्रक्रिया सुचारू रूप से चल सके। अब जो वॉशरूम, बाथरूम, ये सारी चीज़ें जो साफ़ कर रहे हैं वो रूम साफ़ नहीं कर सकते, ठीक है। रूम साफ़ सफाई करने के लिए आपको अलग कर्मचारी नियुक्त करने होंगे। टॉयलेटरीज एंड बाथरूम साफ़ करने के लिए आपको अलग कर्मचारी नियुक्त करने होंगे, ठीक है। गार्डन एरिया के लिए आपको अलग, अ, कर्मचारी नियुक्त करने होंगे। तो इस तरह क्या है कि अलग-अलग कर्मचारियों को नु-, नियुक्त करके, अपॉइंट करके उनकी जिम्मेदारियों को उनको सौंपें। ओके, व्यक्तिगत जिम्मेदारियों को बढ़ावा देना, छात्रों को स्वच्छता की अपनी व्यक्तिगत जिम्मेदारियां लेने के लिए प्रोत्साहित करें और छात्रावास को सामान्य क्षेत्रों में स्वच्छ वातावरण बनाए रखने के लिए प्रोत्साहित करें, ठीक है। कितना भी आप साफ सफाई रख लेंगे, कितना भी स्टाफ मेंबर रख लेंगे, बट जब आपके छात्र ही जागरूक नहीं होंगे सफाई को लेकर तो आप अच्छे से उसको मैनेज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। जैसे आपने घर में देखा होगा कि माँ जो होती है वो पूरे घर को अच्छे से मैनेज करके चलती है, बट बच्चे होते हैं या फादर होते हैं वो क्या होता है, शूज़ वहाँ रख दिए, टॉवल वहाँ रख दी। तो जो सफाई है उसके लिए हर किसी को अपने लिए ज़िम्मेदार रहना चाहिए, ओके। और यही रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, यही जिम्मेदारियाँ आपको बच्चों को भी देनी होंगी कि बच्चे उस चीज़ को अच्छे से मैनेज कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। तो उनको भी ये चीज़ सिखाना होगा कि भाई अगर आप रूम से निकल रहे हैं तो रूम की लाइट ऑफ करिए, ठीक है। बे-, बिस्तर अगर आपका थोड़ा सा सही नहीं है तो उसको सही करिए। अगर कुछ कूड़ा कचरा आपको बाहर दिख रहा है तो उसको उठा के डस्टबिन में डाल दीजिए। तो ये जो छोटी-छोटी सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं ये बच्चों को देनी चाहिए। छात्रावास भवन की साफ़ सफाई सुनिश्चित करें। सुनिश्चित करें कि छात्रावास का भवन, छात्रावास के कमरे, सड़कें, भोजनालय, सामान्य क्षेत्र आदि साफ सुथरे हो या नहीं हो। छात्रावास का मतलब सिर्फ बच्चों के रूम्स से ही नहीं है, ओके। छात्रावास का मतलब हो गया पूरा हॉस्टल एरिया, उसके आसपास की सड़कें भी, वो भी आपको देखनी होंगी कि साफ़ सुथरी हैं या नहीं है, ओके। तो ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। कचरा प्रबंधन सुनिश्चित करें कि कचरे की उचित व्यवस्था होनी चाहिए। यह सुनिश्चित करना कि कूड़ा कचरा फैलने से रोकने और उचित अपशिष्ट निपटान को प्रोत्साहित करने के लिए कचरा और पुनर्चक्रण क्षेत्रों का रखरखाव किया जाए, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि कितनी भी साफ़ सफाई हो, बट अगर जो वेस्ट है, जो गार्बेज है, उसका मैनेजमेंट सही नहीं है, ठीक है, तो किसी भी साफ़ सफाई का कोई मतलब नहीं रह जाता है। तो हॉस्टल वार्डन को यह भी सुनिश्चित करना होगा कि जो गार्बेज मैनेजमेंट है वो सही से हो रहा है या नहीं हो रहा है, एंड रिसाइकिल वाली चीज़ें जो रिसाइकिल हो रही हैं या नहीं हो रही। ओके, पर्याप्त सफाई सामग्री प्रदान करें। सुनिश्चित करें कि झाड़ू, वैक्यूम क्लीनर, कीट कीटाणुनाशक, कचरा बैग और दस्ताने, ये सारी चीज़ें आसानी से उपलब्ध हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। कुछ इस तरह की जो सामग्री है वो बच्चों को भी प्रोवाइड करानी चाहिए जिससे वो अपने जो रूम्स हैं उनकी साफ़ सफाई सुनिश्चित कर पाएँ। ठीक है, नियमित सफाई करना। छात्रावास में स्वच्छता बनाए रखने के लिए नियमित सफाई कार्यक्रम आवश्यक है। शेड्यूल में विशिष्ट सफाई कार्य जैसे वैक्यूमिंग, पोछा लगाना और बाथरूम की सफाई शामिल होनी चाहिए और जिम्मेदारियों के समान वितरण के लिए छात्रावास में प्रत्येक व्यक्ति को ये कार्य सौंपना चाहिए। ठीक है, क्योंकि नियमित सफाई करने से क्या होता है कि जब आप साल भर में एक बार सफाई करें एंड then आप डेली या वीकली सफाई करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा अंतर हो जाता है, आपकी मेहनत कम लगती है, आपको प्रॉब्लम कम होती है। ठीक है, तो नियमित शेड्यूल बनना चाहिए सफाई का। नेक्स्ट है निर्दिष्ट भंडारण स्थान। निर्दिष्ट भंडारण स्थान जैसे लॉकर, अलमारी आदि एक छात्रावास में स्वच्छता बनाए रखने और स्वस्थ रखने के वातावरण को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर लॉकर, अलमारी होंगी तो बच्चे अपना जो सामान है वो उनमें ही रखेंगे। ओके, टीचर अपना जो सामान है वो उनमें ही रखेंगे, पूरे सामान का फैलाव नहीं होगा। जैसे कि अलमारियाँ अगर नहीं होंगी तो क्या होगा, बच्चे अपने कपड़े जो है रूम में बाहर ही रखेंगे एंड अलमारियाँ होने से बच्चे उन सभी कपड़ों को, अपनी बुक्स को अच्छे से मैनेज करके अलमारियों में रखेंगे, तो जो सफाई है वो सही से दिखाई देगी। भोजन का भंडारण और निपटान। छात्रावास के रसोई घर और भोजन क्षेत्र में स्वच्छता बनाए रखने के लिए सभी को स्वयं सफाई करने के लिए प्रोत्साहित करना आवश्यक है। इसमें बर्तन धोना और दूर रखना, काउंटरों और सतहों को पोंछना और खाद्य अपशिष्ट का उचित निपटान करना शामिल है। ठीक है, क्योंकि जो भोजन का स्टोरेज है वो आप स्टोर रूम में करेंगे तो उसकी भी साफ़ सफाई बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर उसमें चूहे या कीड़े आ गए तो जो सामग्री है, जो सामान है खाने पीने का, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। तो ये सुनिश्चित करना भी हॉस्टल वार्डन की जिम्मेदारी होती है कि वो उसने जिसको अपॉइंट किया है वो उस कमरे को, जो स्टोरेज रूम है उसको अच्छे से मैनेज कर रहा है, सफाई को, या नहीं कर रहा है। ओके, नेक्स्ट है लॉन्ड्री मैनेजमेंट, यानी कि जो कपड़े हैं उनके सही, उनका जो आ, सफाई है वो सही से हो रही है ना या नहीं। कि छात्रावास में स्वच्छता बनाए रखने के लिए सभी को अपने कपड़े धोने और अपने गंदे कपड़े नियमित रूप से धोने के लिए प्रोत्साहित करना महत्वपूर्ण है। उचित लॉन्ड्री प्रबंधन के महत्व के बारे में सभी को शिक्षित करना और नियमों और विनियमों को लागू करना महत्वपूर्ण है। ओके, कि बच्चों ऐसा तो नहीं कर रहे हैं कि आलस में आकर अपने कपड़ों को नहीं सफाई साफ़ कर रहे हैं, नहीं धो रहे हैं या लॉन्ड्री में नहीं भेज रहे हैं। तो जो कुछ कपड़े हैं वो बच्चे खुद धो रहे हैं, खुद धोना चाहिए, एंड जो बड़े कपड़े हैं उनको लॉन्ड्री वगैरह में भेजना चाहिए अगर लॉन्ड्री की सुविधा है तो। ओके, व्यक्तिगत स्वच्छता, अच्छी व्यक्तिगत स्वच्छता आदतों को प्रोत्साहित करने से न केवल छात्रावास में रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य को लाभ होता है बल्कि सामान्य क्षेत्र की स्वच्छता बनाए रखने में भी मदद मिलती है। ठीक है, नियमित रूप से हाथ धोने, दांत साफ करने और स्नान करने से कीटाणुओं और बीमारियों को फैलने से रोका जा सकता है और छात्रावास का वातावरण ताज़ा और स्वच्छ बना रह सकता है। तो जो व्यक्तिगत स्वच्छता होती है वो बच्चों को उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करना चाहिए कि डेली नहाइए, ब्रश करिए, ओके, अपने कपड़े धोइए एंड साफ़ सुथरे कपड़े ही पहनिए, जिससे क्या हो कि जो बच्चों में बीमारियां हैं वो ना आए। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बीमारियां क्या होता है, वायरल इन्फेक्शंस होते हैं कि एक को अगर हो जाती है तो वो धीरे धीरे बढ़कर पूरे हॉस्टल को कवर कर लेती है कि एक बच्चा बीमार है, then उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा, चौथा, इस तरह से जो बीमारी है वो पकड़ती चली जाती है। ठीक है, तो यह सुनिश्चित करना भी हॉस्टल वार्डन की जिम्मेदारी है कि बच्चे अपनी जो रेगुलर क्लीनलीनेस है, जो व्यक्तिगत स्वच्छता है, उसको कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ओके, और इसके लिए हॉस्टल वार्डन को बच्चों को बुलाकर जागरूक भी करना चाहिए। कचरे का उचित निपटान, सभी को कचरे का निर्दिष्ट डिब्बे, कंटेनरों जैसे कि पुनर्चक्रण योग्य और गैर पुनर्चक्रण योग्य में उचित तरीके से निपटान करने के लिए प्रोत्साहित करें। उचित अपशिष्ट निपटान से छात्रावास के वातावरण को स्वच्छ रखने, कीटों और गंधों को विकसित करने होने से रोकने में मदद करेगी। ठीक है, कि अगर साफ सफाई रखते हैं तो जो स्मेल है, गंदी स्मेल है, वो नहीं आएगी। उससे क्या होगा कि बच्चे अपने जो अपनी जो पढ़ाई है उसको अच्छे से कर पाएंगे, क्योंकि साफ़ सुथरा माहौल मिलेगा उनको। निरीक्षण और मूल्यांकन, स्वच्छ और स्वच्छ छात्रावास वातावरण बनाए रखने के लिए नियमित निरीक्षण और मूल्यांकन महत्वपूर्ण है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि छात्रावास अच्छी स्थिति में है, ये मूल्यांकन साप्ताहिक या मासिक होना चाहिए। इन निरीक्षणों के दौरान छात्रावास के सभी क्षेत्रों, जिनमें कि सामान्य स्थान, बाथरूम, रसोई और व्यक्तिगत कमरे शामिल हैं, की गहन जांच की जानी चाहिए ताकि उन क्षेत्रों की पहचान की जा सके जिनमें सुधार की आवश्यकता है। ठीक है, अब आप मान लीजिए कि जो स्टोर रूम है उसको नहीं देख रहे हैं और जो कर्मचारी हैं वो भी अपनी जो कार्य है, अपना जो काम है उससे बच रहे हैं और उसको साफ़ नहीं कर रहे, तो स्टोर रूम में आपने अच्छा खासा सामान रख रखा है तो वो सामान सारा क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो हॉस्टल वार्डन की जिम्मेदारी है कि वो वीकली या मंथली इंस्पेक्शन ज़रूर करे, ठीक है, निरीक्षण ज़रूर करे, जिसमें क्या हो कि जो भी गंदी जगह है उनका जो निरीक्षण करने पर पता लग जाए तो वहाँ की सफाई जो है वो अच्छे से हो जाए। ओके, नेक्स्ट है आपका प्रोत्साहन की पेशकश करें। जो लोग अपने रहने की जगह और सामान्य क्षेत्रों में लगातार स्वच्छता बनाए रखते हैं उन्हें प्रोत्साहन या पुरस्कार देने पर विचार करें कि जैसे किसी बच्चे का रूम है, उसने अच्छे से सब अपना मैनेज कर रखा है, ठीक है, तो उसको प्रोत्साहित करिए। Then ऐसा ही आप स्टाफ मेंबर के साथ भी कर सकते हैं कि जो स्टाफ मेंबर अपनी इस कार्य को अच्छे से कर रहे हैं, साफ़ सफाई अच्छे से कर रहे हैं, उनको अगर आप प्रोत्साहित करेंगे तो उनमें और भी भावना आएगी कि हाँ भाई हम अपना कार्य और अच्छे से करें। ओके, छात्रों को शिक्षित करें, सफाई और स्वच्छता के महत्व पर कार्यशालाओं या जागरूकता सत्रों की मेजबानी करें। बताएं कि यह हर किसी के स्वास्थ्य और कल्याण को कैसे लाभ पहुंचाता है और ये कितना ज़रूरी है। ओके, नेक्स्ट है आपका why cleanliness is of hostel is important, क्यों ज़रूरी है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। अभी आपने देखा क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। ओके, अब ये देखेंगे कि इसकी नीड क्या है। कि सुरक्षित और स्वच्छ वातावरण के लिए छात्रावास की साफ सफाई सुनिश्चित करना बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ महत्वपूर्ण कारक ये हैं। स्वच्छ वातावरण में रहना, अच्छी व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखने से न केवल छात्रावास में सभी के स्वास्थ्य में सुधार होगा, बल्कि एक स्वच्छ और अधिक स्वच्छ वातावरण में भी योगदान मिलेगा। ठीक है, तो जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा साफ स्वच्छ होगा तो बच्चे अच्छे से हॉस्टल में रह पाएंगे, उनका वहाँ पर मन लगेगा। ओके, बीमारियों से दूरी, स्वस्थ रहने और बीमारियों से दूर रखने के लिए साफ सफाई बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, नेक्स्ट है सुरक्षा के लिए अव्यवस्था और गंदगी दुर्घटनाओं और चोटों का कारण बन सकती है। नियमित सफाई से ट्रिपिंग का खतरा कम हो जाता है और हॉस्टल परिसर सभी के लिए सुरक्षित रहता है। ठीक है, जो कीड़े मकोड़े हैं वो नहीं आएंगे, कीट है वो नहीं आएंगे, जिससे क्या है हॉस्टल में रहने वालों को आसानी होगी। बेहतर शिक्षण वातावरण, एक स्वच्छ और व्यवस्थित वातावरण छात्रों के शैक्षणिक प्रदर्शन पर सकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। अव्यवस्था मुक्त स्थान एकाग्रता और ध्यान को बढ़ावा देता है। अब आप किसी ऐसे रूम में चले जाइए जहाँ पर सामान बिखरा है, फैला है, तो वहाँ पर पढ़ाई नहीं हो पाएगी। बट अगर आप अपनी स्टडी रूम में जाते हैं जहाँ पर आपकी जो टेबल है वो अच्छे से मैनेज है, तो वहाँ पर क्या होगा, पढ़ाई जो है वो अच्छे से हो पाएगी। ओके, रख रखाव की लागत में कमी, नियमित सफाई और रखरखाव से गंदगी और गंदगी के संचय को रोका जा सकता है, जिससे लंबे समय में महंगी गहरी सफाई या मरम्मत की आवश्यकता कम हो जाती है। अगर डेली सफाई हो रही तो आपको तुरंत पता चल जाता है कि यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम है, यहाँ पे थोड़ा सा चूहे ने छेद कर दिया है, तो आप क्या करेंगे, उसको तुरंत ही साफ सही कर देंगे। तो नेक्स्ट वो चीज़ जो है वो आगे अगर आप उसको अनदेखा कर देते हैं तो वो चीज़ बड़ी होती चली जाती है। ये अभी एक चूहा आ रहा है, फिर बाद में बहुत सारे चूहे वहाँ पर रहने लग जाएंगे। ठीक है, तो आपको हॉस्टल में सिर्फ बच्चों को रखना है, कीड़े मकोड़े चूहों को नहीं रखना है, जिसके लिए ये भी देखना ज़रूरी है कि जो सफाई है वो अच्छे से हो रही है या नहीं हो रही है। ओके, नेक्स्ट है कीट संक्रमण को रोकना, जो कि अभी हम बात ही कर रहे थे कि नियमित सफाई और उचित अपशिष्ट निपटान कीट संक्रमण को रोकने में मदद करता है, जो छात्रावासों में एक बड़ा उपद्रव और स्वास्थ्य खतरा हो सकता है। ठीक है, आप सभी जानते हैं जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनसे भी बीमारियां होती हैं।
छात्रावासों की सकारात्मक छवि, एक स्वच्छ छा-, स्वच्छ छात्रावास आगंतुकों, अभिभावकों, छात्रों और सरकार पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। ये उच्च मानक आवास और देखभाल प्रदान करने के लिए प्रबंधन की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। ठीक है, अगर हॉस्टल साफ सुथरा होगा तो जो बच्चे हैं वो तो प्रभावित होंगे ही, साथ में उनसे मिलने आने वाले जो उनके अभिभावक होते हैं वो भी देखेंगे कि हाँ भाई, जहाँ पर हमारा बच्चा रह रहा है उसकी क्या कंडीशन है, वो अच्छे से मैनेज है या नहीं, साफ़ है या नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो एक अच्छा प्रभाव डालती हैं, पॉजिटिव इमेज बनाती हैं। ठीक है, कुछ और हाइजीनिक सैनिटेशन की इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उनको देख लेते हैं कि पर्याप्त सुरक्षित पेयजल, आसान पहुंच के लिए परिसर में कई स्थानों पर पानी फिल्टर और आरओ स्थापित किया जाना चाहिए, जैसे कि रसोई, शयनघर, मनोरंजन कक्ष आदि, जिससे बच्चों को सुरक्षित और साफ पानी मिल सके। नहाने और कपड़े धोने के लिए गर्म पानी सहित पर्याप्त पानी, परिसर का रखरखाव और साफ सफाई होनी चाहिए कि उनको ठंडा पानी भी मिले और गर्म पानी भी मिले। ओके, नियमित रखरखाव के साथ उचित जल निकासी व्यवस्था, पानी की व्यवस्था निकलने, पानी निकलने की व्यवस्था भी होना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि ड्रेनेज ना हो। ओके, मच्छरदानी या विकर्षक प्रदान करके मच्छरों से सुरक्षा, हर परिसर में हर बच्चों, प्रत्येक बच्चे को मच्छरदानी उपलब्ध हो रही है या नहीं, ये भी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि मलेरिया है, डेंगू है, इस तरह की जो बीमारियां हैं वो ना आ पाएँ। ओके, वार्षिक कीट नियंत्रण, प्रत्येक वर्ष आपको पूरे जो हॉस्टल एरिया है, चाहे रूम हो, चाहे कॉमन एरिया हो, चाहे आपका गार्डन एरिया हो, पूरे ही हॉस्टल को एनुअल पेस्ट कंट्रोल करना ज़रूरी है, जिससे क्या हो कि जो कीड़े मकोड़े हैं वो दूर रहें। शौचालय और स्नान घरों की प्रतिदिन दो बार सफाई या धुलाई सुबह शाम हो रही है या नहीं, ये भी देखना हॉस्टल वार्डन की जिम्मेदारी है। सब्जियों और फलों की उचित धुलाई और भोजन तैयार करने के लिए स्वच्छ तरीका अपनाया जाए। प्रत्येक भोजन के बाद में रसोई के स्लैब, फर्श और गैस की सफाई होना बहुत ज़रूरी है। वर्ष में कम से कम एक बार बिस्तर का कीटाणु शोधन करें कि जिससे कि बिस्तर पर कीड़े मकोड़े ना हों। लड़कियों के हॉस्टल में सैनिटरी नैपकिन, वेंडिंग मशीन और ताज़ा नैपकिन भरने के लिए एक अच्छी तरह से परिभाषित नीति के साथ में उनको सुविधाएं उपलब्ध करानी चाहिए एंड उनको समझाना भी चाहिए कि आपको यही जो भी सैनिटेशन के लिए ज़रूर ज़रूरी है नैपकिन के लिए वो प्रक्रिया अपनानी चाहिए। ओके, जिससे कि गंदगी ना हो। ओके, हर महीने में दो बार बिस्तर और कपड़ों को नियमित रूप से धूप सेकें। बीमार कमरे में साफ़ सफाई, मतलब जो भी बच्चा बीमार है उसको अलग रूम दे दिया जाए, कुछ दिनों के लिए आइसोलेट कर दिया जाए, जिससे क्या हो कि जो बीमारी है वो और बच्चों में ना फैले। और उस रूम की प्रतिदिन साफ़ सफाई हो रही है या नहीं हो रही है, बच्चे को, बीमार बच्चे को वो सुविधाएं मिल रही हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें देखना भी जिम्मेदारी किसकी है, हॉस्टल वार्डन की है।
उचित भोजन शिष्टाचार का पालन किया जाना चाहिए, जैसे भोजन के समय उचित बैठने और भोजन परोसने की व्यवस्था। अगर बच्चे को डाइनिंग टेबल के रूल्स नहीं पता है तो उनको समझाया जाना चाहिए, ठीक है, कि आपको आ, कैसे बैठना है, कैसे खाना लेना है, ये सारी चीज़ें बच्चों को अच्छे से समझ में आनी चाहिए। ये ना हो कि भाई खाना फैल रहा है, ठीक है। सात बच्चों के लिए कम से कम एक शौचालय के अनुपात में उचित फिटिंग वाले, अच्छी रोशनी वाले और हवादार शौचालयों की पर्याप्त संख्या होनी चाहिए। तो अभी आपने देखा कि क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। इसका जो निष्कर्ष है वो देख लेते हैं कि स्वच्छ भारत मिशन शहरी के दिशा निर्देशों के अनुसार वार्ड के प्रत्येक स्कूल छात्रावास को स्वघोषणा देनी चाहिए कि इसमें नामांकित सभी छात्र के पास घर और स्कूल छात्रावास में शौचालय तक पहुंच है और वह नियमित रूप से इसका उपयोग कर रहे हैं, ठीक है। स्वच्छ भारत मिशन के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो बच्चे फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। स्वस्थ रहने और बीमारियों से दूर रहने के लिए साफ़ सफाई ज़रूरी है। छात्र सामान्य स्वच्छता घर पर ही सीखते हैं, लेकिन एक बार जब वे छात्रावास में रहना शुरू करते हैं तो स्वच्छता का पालन करना अनिवार्य हो जाता है। घर में क्या हो जाता है कि पालन किया या नहीं किया कोई ज़रूरी नहीं, ठीक है, बट छात्रावास में अगर रह रहे हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आप स्वच्छता का पालन करें। अन्य कई कोई सॉरी कई अन्य छात्रों और उनकी आदतों के बीच स्वयं को अनुकूलित करना और हर समय व्यक्तिगत और सार्वजनिक स्वच्छता बनाए रखना बहुत कठिन होता है, ठीक है। बहुत ही कम बच्चे ऐसे होते हैं जो कि अनुशासित होते हैं, जो हर चीज़ को अच्छे से मैनेज करते हैं। तो जो बच्चे इस तरह से व्यवहार नहीं कर रहे हैं उनको कार्यशालाओं द्वारा या गाइडलाइन द्वारा निर्देशित किया जाना ज़रूरी हो जाता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप स्कूल छात्रावास में रहते हुए छात्र जीवन के सभी क्षेत्रों में उच्चतम उत्तम स्वच्छता बनाए रखें। किसी ऐसी कई युक्तियां हैं लेकिन जिनका पालन आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो बताई गई हैं वो कुछ ही हैं, ठीक है। तो ऐसे हॉस्टल वार्डन आपकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं साफ़ सफाई को लेकर, वो आपने यहाँ पर समझा। एंड क्लास कैसी लगी उसको आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा एंड जो भी आपके सजेशंस हैं उनको ज़रूर दीजिएगा। Okay, like share and subscribe ज़रूर करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.